नोपा के अनुसार अमेरिका में दिसंबर के महीने में सोयाबीन की पेराई में जोरदार तेजी देखने को मिली है। दिसंबर 2021 में अमेरिकी सोयाबीन की पेराई अब तक के उच्चतम स्तर 186.438 मिलियन बुशल दर्ज की गई है, जो कि नवंबर के मुकाबले 3.9% और वार्षिक आधार पर 1.8% ज्यादा रही है। कपास के उत्पादन में गिरावट देखने को मिल सकती है। Cotton association of India CAI ने मौजूदा सीजन जो कि अक्टूबर में शुरू हुआ था उसमें अपने कपास के वार्षिक उत्पादन अनुमान में कटौती की है। पहले CAI ने कपास की 360 लाख गांठ उत्पादन होने का अनुमान लगाया था, जिसमें कपास की गांठ का वजन 170 किलो होता है। वहीं अब CAI ने अपना कपास का उत्पादन का अनुमान 360 लाख गांठ से हटाकर 348 लाख गांठ कर दिया है। इंदौर में BTI road स्थित कपास Mandi में बुधवार को एक किसान की कपास अब तक के सारे रिकॉर्ड तोड़ते हुए 13,501 रुपए के सर्वोच्च भाव पर बिकती नजर आई। एक इंडस्ट्री के व्यापारी ने ये कपास सबसे ऊंची बोली लगाकर खरीदी। जिस किसान से ये कपास खरीदी गई वह किसान 100 किलोमीटर की दूरी करके अपनी कपास Mandi में बेचने आया था। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारतीय कपास की डिमांड अच्छी बनी हुई है। इंदौर Mandi में निमाड़ अंचल से इन दिनों नए आलू और प्याज की बंपर आवक हो रही है। नतीजतन थोक भाव में कमी आई है। नई प्याज 2100 से 2400 रुपए प्रति क्विंटल है। नए आलू की रोजाना 40 से 45 हजार बोरी और नई प्याज की 30 से 35 हजार बोरी आ रही है। अनुमान है कि आवक अभी और बढ़ सकती है। इस बार आलू और प्याज की कीमतों में ज्यादा तेजी देखने को नहीं मिल रही है। राजस्थान सरकार ने फसलों की सरकारी खरीद को लेकर एक अहम फैसला लिया है। अब यहां मूंग, उड़द और सोयाबीन की 29 जनवरी तक एवं मूंगफली की 15 फरवरी तक खरीद होगी। इस बात की जानकारी सहकारी मंत्री उदयलाल आंजना ने दी है। मौजूदा रबी सत्र में भारत को sarson का उत्पादन अधिक रकबे में बुआई के कारण रिकॉर्ड 120 लाख टन तक पहुंच सकता है। तेल उद्योग के प्रमुख निकाय सी ने यह अनुमान जताया है। Solvent Extractors Association of India C ने यह मांग भी की है कि सरकार को sarson और उसके उत्पादों के वायदा कारोबार को फिर से शुरू करने की अनुमति देनी चाहिए। मालगाड़ी के अभाव में इस महीने भारत के कुल चावल निर्यात का 1/3 माल फंसा हुआ है। उद्योग के अधिकारियों का कहना है कि इसकी वजह से भारत के ज्यादातर चावल निर्यातकों ने फरवरी महीने के लिए निर्यात कॉन्ट्रैक्ट करना रोक दिए हैं, जिससे विलंब शुल्क से बचा जा सके।
केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार ने 16 जून 2021 से सोने पर हॉलमार्किंग को अनिवार्य कर दिया है। हॉलमार्किंग अनिवार्य होने के बाद से ज्वेलर्स बिना हॉलमार्किंग वाली सोने की ज्वेलरी की बिक्री नहीं कर सकते हैं। देश के 256 जिलों में हॉलमार्किंग के नियम को लागू कर दिया जा चुका है। ऐसे में अगर आपने हाल ही में हॉलमार्क ज्वेलरी की खरीदी की है और आप उसकी शुद्धता की जांच करना चाहते हैं तो आप ये काम BIS care app से भी कर सकते हैं। basemetals में तेजी देखने को मिल रही है। basemetals में तेजी की वजह पर नजर डालें तो यूएस में बेरोजगारी की दर बढ़ने से basemetals के भाव चढ़े हैं। यूएस में 3 महीने की ऊंचाई पर बेरोजगारी की दर पहुंची है। डॉलर में कमजोरी से भी कीमतों को सहारा मिला है। बॉन्ड यील्ड में भी गिरावट से basemetals के भाव उछले हैं। निवेशकों को मार्च में ब्याज दरें बढ़ने की आशंका है। crude में तेजी के कारण भी सोने चांदी की कीमतों में तेजी आई है। महंगाई के खिलाफ सोने में हेजिंग बढ़ी है। डॉलर में कमजोरी से भी सोने के भाव लगातार चढ़ रहे हैं। वहीं इंडस्ट्रियल मांग बढ़ने से सोने चांदी के भाव चढ़े हैं। जियोपॉलिटिकल तनाव से भी इसकी कीमतों में उछाल आया है।